एक नए वीडियो में जिसमें हम बात करने वाले हैं Big Boss OTT सीजन में जो कि बहुत इंट्रेस्टिंग हो रहा है सबी देखना बहुत पसंद कर रहे हैं क्योंकि उसमें कुछ लोग ऐसे हैं बहुत देसी अंदाज में जो बात करते हैं देशी लोग हैं, देशी स्टाइल है, जो लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आ रही है, सहर के लोग भी बहुत ज़्यादा पसंद कर रहे हैं, मतलब जिनको हैविट नहीं थी, वो भी बिग बॉस है, वो सभी बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, लड़के, बच्चे छो सब्सक्राइब करें और चाहते भी है कि सिवानी विनर बने इस बार सीजन की वह मतलब चीज एक सेलिबरेटी लाइक बन गई है तो उससे बहुत जादा लोग इंस्पायर हो रहे हैं मोटिवेट हो रहे हैं तो यह बहुत अच्छी चीज है और हम लोग भी सभी चाहते कि और सिवानी को विनर बनाएं यह तो बात होगे सिवानी की लेकिन हम या वे कुछ और चीज के बारे में भी जो वीडियो बनाएं हैं जैसे कि थमनेल में है कि विशाल को अर्मान मलिक ने एक छोटी सी बात के लिए उन्हें एक थपड मारा थपड मारने वारी जो बात है न उसने वो चीज वो चिला चिला के अपने बार बार लोगों से बता रहा है लेकिन इस चीज को कोई भी मानने के लिए तयार नहीं है कोई भी एकसेप्ट नहीं कर रहा है सारे लोग घर के लोगों ने बोल दिया कि मेरा कोई होता अपना तो ऐसी ही बोलता हाथ उट जाता इ तो आगे से जब कोई तारीफ करता है तो बहुत अच्छा लगता है तो इसमें उन्होंने ऐसे कोई बात नहीं बोली थी जो उनको बुरी लग जाती अर्मान जैसे लोग इतने दूद के दूले बनने लगे छोटी सी बात के लिए हाथ छोड़ने लगे तो यह किसको डाइज यह बहुत ही गलत किया है उनको ऐसा नहीं करना था और अर्मान के आप वीडियोस देख लीजे उनकी कॉमेंट देख लीजी क्या अर्मान अपने वीडियोस नहीं देखते उनको उनकी कॉमेंट्स नहीं पढ़ते अपने वीडियोस के उसमें लोग क्या-क्या उनको बोलते कि इतने गंदी कमेंट करते हैं कि दो दो बीबी इयु वाला था सारी चीजें उनको गंदी बोले जाती हैं कर्दिका होगी बोली जाती हैं तब अर्मान किसको किसको थपड़ मार देते हैं किसको रिप्लाई देते हैं मैं अपनी फैबिले के लिए स्टैंड लेना जानता हूँ अगर कोई कुछ कहएगा मेरी फैबिली को तो मैं ऐसे हाथ उठाउंगा है ना तो ये दूसरों को कहछा है कि तो विशा यहां बहुत अच्छी बात है चोटी सी बात के लिए हांट उठता है क्या कोई तो वहां अर्मान सब को मतलब कर रहा है कि सबको ऐसी बोलेगा कर दो एक को बोलेगा तो उसके फेवर में आख लोगों ने विसाल को गलत ठेरा दिया जो सब कर दिया कि देखते हैं उनको सबी को पता होगा कि एक दिन नेजी ने भी भी बोला था जब सीवानी अच्छे लग रहे हैं और उसने तारीफ वाले वेिध में ही बोला है विशाल ने कुछ गलत नहीं बोला उसे तो फिर्नेजी ने बोला था फिर्नेजी की नियत गंदी है क्या ऐसा कुछ नहीं होता है कि मेरे лекहरे वालों नहीं नजर गंदी कर ले हिसका मतलब यह क्योंकि नजर इसकी यह कंदी यहीं भौझ कोई इसकी तारीय सतारी करें वह भी इसको गंहीं लगेगा क्योंकि यह गंदा है अगर अगर अर्मान के मन में अच्छी अच्छी भावना होती और अच्छी चीज होती तो पाइल के बेस्प्रेंट करती का सही साधी करनी थी क्या इसको कोई और नहीं मिला था उसी से कर लिए तेरी नियत गंदी हुई कहीं ततफ जागे तो साधी पर आय के उसमें चुने साधी कर कर ली तिरी नियत घंदी कर लुए तो साधी करी इसकोई साधी कैने तुम्हति पच्छी में धूण Mex इसलिए मैं बना रही हूं विसाल को इसने जो थपड मारा है वो सरासत गलत है गलत है और वो लड़का विचारा बोल रहा है रो भी रहा है उसके पैरन्स सारी उसके सोग देख रहे हैं कितना बुरा लग रहा होगा ऐसे सभी बोल देते हैं भाई कि अच्छी लग रही हो बहुत बड़ा मुद्दव नहीं है इसमें अर्मान जैसे लोगों को यह किसी को भी इतनी फ्री से बात के लिए हाठ नहीं उटह नहीं बनाना चाहिए ही नहीं मुद्दा नाने बानानी चीज और अर्मान नहीं बना Clayton mock應該 ön को बांवां को सेंस नहीं है ये दो बीवी हैं इसके इनको दो बीवी हैं चार बच्चे हैं लेकिन सेंस नहीं है बात करनी का सेंस अफ यूमर इसका बहुत गंदा मुझे लगता है ये बिल्कुल भी मैचुरिटी कहीं दिखती नहीं है अजीब सा इसका जो चेहरा उत्रा सा अजीब सा इसक रहता है जो रियक्षन इसको देखो एक दिन आये थे अनिल कपूर जी तो उन्होंने कुछ बोला कि आप नौमिनेट किये जा रहे हो इसमसाफ से उसकी गलतियों को मानते हुए उन्होंने बोला कि पूरी बात सुनने की सकती रखा कर दोगली बोला सिवानी को बताओ कितना न चाहिए था क्रेटिका और अर्मान को निकलना चाहिए था पर हो गया उल्टा निकल गई वो बैचारी वो इन दोनों से काफी हद तक सई लेडी है वो अब अलग बात है ये कि साधी उसने करवाई है उसकी बहुत बड़ी मजबूरी है इस चीज़ को हर लेडी समझती है कि वो बहुत मजबूर रही होगी बिचारी तक जाके उसमें स्टैंड लिया कि हाँ ये साधी करवा दी जाए कि उसमें अपने फैमली के अगेंस जाकर साधी करी ना इसलिए वो मजबूर होकर के उसमें इसके साथ में रहना एकसेप्ट किया ये तो कोई भी और नहीं पड़ मारा वो भाई बहुत घलत बात है उसकी मैं तो कहते है पनिस्मेंट इसको मिलनी चाहिए और वहीं मिलनी चाहिए वहीं बात कातम होनी चाहिए बाहर का मैं नहीं कहते है कि बाहर आके कोई किसी से दुस्मनी रखे बट वहां पे तो उसको मतलब मुझे से छाली चीज़े हो रही है घर में बाकी सीवारी बहुत अच्छा कही बबात बैस्ट कहल रही है और लोग चाहते है कि महार बीनर कोई ब्रभ खेक लोग हैं सब्सक्राइब कर दूए बाह बहुत अच्छा कहल ना चाहिए ौन्ड बहुत अच्छी वह चाहिवां यया है और